सब्सक्राइब कीजिए technoin चैनल को एंड बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Friend, this is Bhaskar and welcome to the channel technoin. Friend, इस video में मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप C drive का, आप अगर विंडोज PC use कर रहे हो, Windows PC you are using and you want to extend the size of C drive। आप C drive का जो साइज है, मान लीजिए वहाँ पे full हो गया, उसका साइज को बढ़वाना चाहते हो। बहुत लोग सोचते हैं कि C drive बढ़वाने के लिए आपको फिर से इंस्टॉल करना पड़ेगा, विंडोज फॉर्मेट करना पड़ेगा एंड वाइल इंस्टॉलिंग अब बूट मेनू पे आपको वो जो कॉन्फ़िगरेशन है वो चेंज करना पड़ेगा। ये बहुत लोग सोचते हैं, इसलिए इस video में इसमें दिखाऊंगा कि कैसे आप without formatting, without reinstalling, without doing anything, just in a 2-3 single click आप ये जो C drive का साइज है वो बढ़ा सकते हो। तो इसके लिए stay tuned till and hit like if you like this video and don't forget to subscribe this channel. So let's start. Friend, इसमें यहाँ पे देखिए मेरा जो C drive है ये इसका साइज है 106 GB, D drive, E drive, H drive। ये मेरा एक हार्ड डिस्क का है पूरा सारा drive एंड जो नीचे का सारा drive है ये सेकेंड हार्ड डिस्क का है, डिस्क 2 का। ठीक है, यहाँ पे आप एक बात ध्यान में रखिए, आपको अगर उसका साइज बढ़वाना चाहते हो तो एक एम्प्टी स्पेस, अनयूज्ड स्पेस रखना जरूरी है। You have to keep a empty drive और empty space is so that उसका जो साइज है, उसका जो स्पेस है वो C drive के साथ जोड़ सकते हो। You can embed with that to C drive. Okay, यहाँ पे देखिए जो D drive है मेरा, यहाँ पे ये भी एम्प्टी है, E drive है ये भी एम्प्टी है एंड F drive ये this is also empty. And यहाँ पे देखिए जो F drive का जो साइज है ऑलमोस्ट 20 GB, उसका ये स्पेस मैं यहाँ पे जोड़ना चाहता हूँ। तो इसके लिए ये मैं पहले ही खाली करके रखा हूँ। ये this is the second hard disk is my totally new, yesterday only I have bought and I have put. So उसका जो था मेरा डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे डाल दिया मैं दूसरा drive में, तो इसलिए इसका साइज जो है इसमें मैं देना चाहता हूँ। तो उसके लिए आपको जाना पड़ेगा my computer, then manage, manage में चला जाइए आप। मैनेज के बाद okay, this one is manage. Manage के बाद यहाँ पे देखिए storage and disk management, disk management में जाइए तो इसमें आपको दिखने को मिलेगा पूरा का पूरा हार्ड डिस्क, जो जो drives है वो आपको दिखने को मिलेंगे। यहाँ पे देखिए मेरा सिस्टम रिजर्व्ड है ये फर्स्ट, ये जो and C drive, F drive, D drive, E drive। जो मेरा F drive है यहाँ पे देखिए 20 GB ये पहले आ रहा है क्योंकि this is actually primary partition and जो ग्रीन कलर करके बॉर्डर करके आ रहा है dark green, and this is actually logical drive. यहाँ पे जो light blue, you can say light blue also, not properly light and lighter than this drive. यहाँ पे देखिए थोड़ा डार्क ब्लू है, यहाँ पे लाइट ब्लू है। What is logical drive and what is primary partition I will tell you later, आपको बाद में बताऊंगा। तो लॉजिकल drive का जो स्पेस है वो आप कहीं पे जोड़ नहीं सकते, ठीक है। तो उसके you have to keep a primary partition. वो आपको कैसे देखना पड़ेगा, फिर से ऐसे ही मैनेज में जाके आपको देखना पड़ेगा कौन सा कौन सा प्राइमरी है, कौन सा कौन सा लॉजिकल है। यहाँ पे देखिए मेरा नीचे वाला जो डिस्क 1 है, यहाँ पे नया जो डिस्क था 1 TB का, यहाँ पे 3 drive ये जो है ये आपका प्राइमरी पार्टीशन में है, एंड 1 जो ग्रीन कलर बॉर्डर करके आ रहा है this is a logical drive. And यहाँ पे लॉजिकल drive ये हम जोड़ नहीं सकता हूँ सी drive, तो इसलिए मैं एफ drive सुना हूँ। पहले आपको बोल दिया हूँ 20 GB का स्पेस है, एम्प्टी स्पेस है, उसको I want to embed with that C drive. तो इसके लिए पहले क्या करना पड़ेगा, जो न्यू वॉल्यूम है, जो आपका एम्प्टी स्पेस है, उस पर राइट क्लिक करके उसको फॉर्मेट कर लीजिएगा। जो भी हो यहाँ से एक बार फॉर्मेट कर लीजिएगा। फॉर्मेट होने के बाद यहाँ पर देखिए ये फॉर्मेट हो रहा है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेंगे, ये it will do quickly only, ठीक है। ये फॉर्मेट हो चुका है। Then right click, ये जो डिलीट वॉल्यूम, ये राइट क्लिक करके जो एम्प्टी स्पेस है उसको डिलीट वॉल्यूम कर दीजिए, डिलीट वॉल्यूम। Then यहाँ पे देखिए after deleting all the data will erase, that's the notification and I will do yes only. यहाँ पे देखिए अनएलोकेटेड हो गया, डिलीट करने पे ये ब्लैक कलर अनएलोकेटेड, मतलब ये कहीं पे कहीं ना कोई अनएलोकेटेड मीन्स नया, ना कोई ये drive है नया, ना कोई कहीं पे जोड़ा है, ना कोई क्या है, मतलब कहीं पे एलोकेट नहीं किया है। तो I will allocate this drive, this empty space to C drive. तो अभी क्या करना पड़ेगा, सी drive में जाइए, उसके बाद यहाँ पे देखिए राइट क्लिक करने के बाद आप सी drive में राइट क्लिक दबा दीजिए, उसके बाद एक्सटेंड वॉल्यूम, एक्सटेंड वॉल्यूम करके आएगा, तो उसके बाद next, and it will automatically show that space which can be shifted to C drive. आपको यहाँ पे ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करेगा जो स्पेस है, जो साइज है वो सी drive में ला सकते हो एक्चुअली। उसमें ये भी आप डिवाइड कर सकते हो, 20 GB में से आपको 10 GB लाना है, then ये जो MB में दिखा रहा है 20480 डिवाइडेड बाय 2, ये आएगा 10240। यहाँ पे डाल दीजिए 10240, then only 10 GB will go to C drive, ठीक है। मैं यहाँ पे क्या करूँगा, full का full जो स्पेस है ये ला दूंगा, इसलिए 20480 ही रहेगा यहाँ पे। तो नेक्स्ट एंड फिनिश। अभी देखिए जो सी drive का साइज 120 था, ये 126, सॉरी 106 था, ये 126 हो गया, यानी कि जो मेरा 20 GB space था ये सी drive में चला गया। एंड ये लॉजिकल drive तो ऐसे ही रहेंगे ऑफ कोर्स, तो ये मेरा 3 drive, 4 में से 3 drive बन गया, ये एक्सटेंड हो गया। I think it will help you a lot. बहुत लोग ऐसे सोचते हैं कि कैसे मेरा बढ़ाऊँ, मेरा साइज बढ़ गया, कोई टेंशन नहीं है, आप एक नया हार्ड डिस्क खरीद लो, हार्ड डिस्क का प्राइस अभी मिनिमम हो गया है, और जैसे एक्सटर्नल हार्ड डिस्क आप लगाते हो ऐसे ही आप डेस्कटॉप पे, या of course you can't insert any hard disk, internal hard disk in your laptop, but in desktop I am showing in desktop only. So desktop में आप एक नया hard disk लगा दो, जैसे ही external hard disk लगाते हो ऐसे ही लगा दो और अपने आप drive बना सकते हो। मैनेज में जाके लोकेट कर दो, अनलोकेटेड रहेंगे। उसके बाद जो आपका C drive का साइज है वो जब full हो जाता है, आप वहाँ पे क्या कर सकते हो, वहाँ पे एक्सटेंड कर सकते हो, डिवाइड कर सकते हो। पर याद रखिएगा जो डेटास था वो, जो इन्फॉर्मेशन था, जो documents, pictures, whatever you had, तो वो आप शिफ्ट कर लो नया हार्ड डिस्क पे, ठीक है। ये it will help you a lot I think. So like button दबा दीजिए, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। एंड कोई प्रॉब्लम हो, anything, any query, any questions, please comment below, I will be happy for that. And thank you for watching.